रवि और अमित दो दोस्त थे जो एक ही ऑफिस में काम करते थे। एक दिन वो अपने ऑफिस से निकले और बस पकड़ी। वो आपस में ऑफिस में होने वाले वार्षिक मीटिंग की चर्चा कर रहे थे कि कुछ दूर आगे जाने के बाद बस में कुछ लड़कियां चढ़ी। कुछ देर तक वो लड़कियां यूं ही सामान्य रही पर अचानक उनमें से एक लड़की उन लड़कों के पास आई और अपना नाम निशा बताया। उसकी बाकी दोस्त उन लड़कों से अचानक जान पहचान बढ़ाने लगे। रवि और अमित जैसे खुशी से उछल पड़े मानो उन्हें स्वर्ग की अप्सराएं साक्षात मिल गई हो। निशा ने कहा कि हम मुंबई घूमने आए हैं पर हम यहाँ किसी को नहीं जानते। आप यही के लगते हैं, क्या आप हमारी मदद करेंगे? रवि ने कहा कि क्यों नहीं, हम जरूर आपकी सहायता करेंगे। निशा ने उसे अपना नंबर दिया और अगले दिन उनके साथ घूमने का प्लान बनाया। फिर वो लड़कियां बस से उतर गई। अगली सुबह अमित के फोन पर निशा का कॉल आता है और अमित और रवि उनकी बताई हुई जगह पर पहुंच जाते हैं। वो लोग उन लड़कियों को पूरा मुंबई घुमा देते हैं। घूमने के बाद वो लड़कियां बोलते हैं कि आज आप हमारे यहाँ रुक जाए। वो दोनों मान जाते हैं। रात यह बोलती है कि गेट खोलो वरना हम दूसरे तरीके से अंदर आ जाएंगे। रवि और अमित बहुत बुरी तरह डर जाते हैं और एक खिड़की से नीचे छलांग लगा देते हैं और अपनी बाइक पर बैठकर भागने लगते हैं। एक डरावनी आवाज के साथ वो चुड़ैलें उनका पीछा करती है और वो आसमान में उड़ती हुई सीधे उनके बाइक के पास आ जाती है और वो कहती है, तुम क्यों भागे? अब तुम मारे जाओगे। अमित उनके आगे हाथ जोड़ता है लेकिन अमित को अपने हाथों से उठाकर ले जाती है और रवि को छोड़ देती है। अगले दिन अमित की लाश हाईवे पर पड़ी मिलती है। रवि बहुत रोता है। अगले दिन उसी जगह पुलिस को लेकर वो जाता है पर वहां सिर्फ एक चौकीदार मिलता है। पुलिस पूछती है कि क्या यहाँ कोई लड़कियां रहती है? चौकीदार बोलता है, नहीं साहब, दस साल पहले यहाँ गर्ल्स हॉस्टल हुआ करता था पर एक दिन हॉस्टल में आग लगने से सब मर गए। रवि समझ गया कि ये उन्हीं की आत्मा है।